नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चोजी और आप देख रहे हो Chozi Gaming चैनल। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम valorant के अंदर FPS को कैसे बूस्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास भी एक Low End PC है, मतलब कोई तगड़ा पीसी नहीं है, अच्छे स्पेक्स नहीं है, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है क्योंकि आज हम बात करेंगे valorant के अंदर FPS कैसे बूस्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास एक अच्छा डिसेंट पीसी है तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हो। तो चलो यार वीडियो शुरू करते हैं एक छोटी सी चैनल Intro के साथ। तो मैं कुछ विंडो की सेटिंग से आपको बताऊंगा कि हम कैसे valorant के अंदर FPS boost कर सकते हैं। तो मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो सबसे पहले स्टेप से शुरुआत करते हैं हम। सबसे पहले आपने क्या करना है, अपनी टेम्परेरी फाइल्स को क्लियर करना है। टेम्परेरी फाइल्स को क्लियर करने के लिए हम विंडो प्लस are की प्रेस करेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे टेम्प, TEMP temp, और यहाँ पे जितने भी फाइल्स एंड फोल्डर्स होंगे उसको सिलेक्ट ऑल करके डिलीट कर देंगे। उसके बाद हम फिर से एक बार विंडो प्लस are की प्रेस करेंगे। अभी हम सर्च करेंगे परसेंट टेम्प परसेंट, जहाँ पे भी जितने भी फाइल्स एंड फोल्डर्स होंगे उसको भी हम डिलीट कर देंगे। अगर कोई नहीं होगा तो आप उसको स्किप कर सकते हो क्योंकि जो आपकी एप्लीकेशन चल रही होगी वो उसका डेटा वगैरह होता है। उसके बाद एक बार फिर से हम विंडो प्लस are की प्रेस करेंगे। अब हम सर्च करेंगे prefetch, P R E F E T C H। जहाँ पे भी जितने भी फाइल्स एंड फोल्डर्स रहेंगे उसको हम डिलीट कर देंगे। अगर कोई नहीं होगा तो आप उसे स्किप कर देना। तो ये तो था हमारा फर्स्ट स्टेप। उसके बाद हम बात करते हैं हमारे सेकंड स्टेप के बारे में। सेकंड स्टेप करने से पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपकी जो विंडो 10 है वो लेटेस्ट वर्जन पे होनी चाहिए, तभी आपको ये मोड अपनी विंडो के अंदर देखने के लिए मिलेगा। अदरवाइज़ आपको ये वाला मोड देखने के लिए मिले, नहीं मिलेगा। नीचे सर्च करेंगे हम गेम मोड। देखिए गेम मोड सेटिंग्स को ओपन करेंगे हम। यहाँ पे हमको चार टैब्स दिखाई देंगे। सबसे पहले हम गेम मोड में जाएंगे और यहाँ से गेम मोड को ऑन कर लेंगे। उसके बाद अपने कैप्चर को ऑफ कर लेना है यहाँ पे, और एक्सबॉक्स गेम बार को भी आपने ऑफ कर देना है, ठीक है। ये फालतू के प्रोसेस वगैरह लेते रहते हैं। उसके बाद हम सर्च करेंगे नीचे फोकस असिस्ट। तो फोकस असिस्ट को हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऑफ रखेंगे इसको। अगर आपको कुछ भी हो तो आपने ऑफ कर देना है यहाँ पे। और यहाँ पे एक बार आप डिस्प्ले में जाके अपना रेजोल्यूशन भी चेक कर लेना, आपका डिस्प्ले रेजोल्यूशन कितना है। जो बाद में बताऊंगा आपको किस काम आएगा। तो यहाँ पे आप देख लेना आपकी स्क्रीन का रेजोल्यूशन कितना है। जैसे मेरा nineteen twenty into ten eighty है, तो आपने भी देख लेना आपका कितना है।
तो ये हो गया हमारा सेकंड स्टेप। अब हम बढ़ते हैं थर्ड स्टेप की तरफ। थर्ड स्टेप बेसिकली उन लोगों के लिए जो लोग Discord यूज़ करते हैं वाइल गेमिंग, लेकिन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप लो एंड पीसी के साथ Discord यूज़ करो। लेकिन अगर आप फिर भी Discord यूज़ करते हो, आपकी कोई मजबूरी है Discord यूज़ करने की, तो आपने क्या करना है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ। यह हमने Discord की यूज़र सेटिंग में जाना है। यूज़र सेटिंग में जाने के बाद हम विंडो सेटिंग में जाएंगे। सबसे पहले तो इसमें आपको विंडो के जो स्टार्टअप में आपका Discord ओपन होता है इसको ऑफ़ कर देना है, यहाँ पे ऑफ रखना है इसको। और फिर हम जाएंगे ओवरले में। ओवरले में हमने यहाँ पे इसको ऑफ कर देना है, ओवरले को, इन गेम ओवरले को। और फिर हमने स्ट्रीमर मोड को भी आपने ऑफ रखना है, ऑटोमेटिक इनेबल डिसेबल आपको बंद कर देना सब कुछ। और उसके बाद हमने क्या करना है, इसकी अपीयरेंस पे जाना है Discord की, और यहाँ पे आपको क्या करना है, हार्डवेयर एक्सेलरेशन मोड को ऑफ रखना है, ठीक है। ऑफ करने के बाद आपका Discord एक बार रिस्टार्ट होगा, उसके बाद आपका हार्डवेयर एक्सेलरेशन ऑफ हो जाएगा, ठीक है। ये तो थी Discord की सेटिंग्स। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। उसके बाद हमने नीचे सर्च करना है जीपीयू सेटिंग्स। यहाँ पे ग्राफिक सेटिंग्स के नाम से एक आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे हार्डवेयर एक्सेलरेट को आपने ऑन रखना है और यहाँ पे क्या करना है, मैं एक बार रिमूव करके आपको दोबारा करके दिखा देता हूँ। ये आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज़ करनी है अपनी Valorant, यहाँ पे रखिए, जैसे मैंने एसएसडी में रखी है अपनी राइट गेम और Valorant लाइव और डॉट ई एक्स सी वाली को एक तो आपने वो कर लेना है, यहाँ पे ऐड कर लेना है। उसके बाद आपने शूटर गेम में जाना है, बाइनरीज में जाना है, विन सिक्सटी फोर में जाना है, यहाँ पे शिपिंग डॉट ई एक्स सी को भी यहाँ पे ऐड कर लेना है। हम अब हमने क्या करना है, यहाँ पे ऑप्शंस पे जाना है और इसको हाई परफॉर्मेंस पे सिलेक्ट करके सेव कर देना है। इसको भी सेम वैसे ही करना, हाई परफॉर्मेंस पे करके सेव कर देना है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, अपनी जो Valorant है उसकी लोकेशन को ओपन करना है। एक्चुअली ये क्लाइंट की लोकेशन है, हम गेम की लोकेशन पे जाना है हमने। तो हम Valorant के अंदर जाएंगे, लाइव के अंदर जाएंगे। ये रही हमारी गेम Valorant dot E X E। तो यहाँ पे हमने इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाना है, कॉम्पेटेबिलिटी में जाना है, डिसेबल फुल स्क्रीन ऑप्टिमाइजेशन को टिक कर देना है और चेंज डीपीआई सेटिंग में आपको इस ऑप्शन को टिक कर देना है, ओके कर देना है, अप्लाई एंड ओके कर देना है यहाँ पे भी। और उसके बाद सेम वही चीज़ हम करेंगे शिपिंग डॉट ई एक्स सी वाली के साथ, इसकी भी प्रॉपर्टीज़ में जाना है, compatibility, disable full screen optimization, change high D P I setting, यहाँ पे टिक करके इसको भी वैसे अप्लाई एंड ओके कर देना है, ठीक है।
नेक्स्ट स्टेप करने से पहले हमको गेम को एक बार ओपन करना पड़ेगा, तो हम गेम को ओपन करते हैं एक बार। गेम स्टार्ट होने के बाद आपको टास्क मैनेजर ओपन करना है। टास्क मैनेजर में जाके यहाँ पे देखिए valorant दिखेगी, सॉरी इसको नहीं करेंगे हम, ये बूटस्ट्रैप पैकेज दिखेगा आपको। इस पर क्या करना है, आपको गो टू डिटेल्स पे जाना है और यहाँ पे ये आपको डिटेल्स वाले टैब में ले आएगा। यहाँ पे आपको करना क्या करना है, Valorant डॉट ई एक्स ई पे जाना है, राइट क्लिक करना है, set priority to real time कर देना है, ठीक है, चेंज प्रायोरिटी। और ऐसे ही आपको इसके साथ करना है, इसको भी आपने रियल टाइम पे कर देना है, दोनों को रियल टाइम पे कर देना है। ये आपको हर एक बार करना पड़ेगा, जब भी आप गेम स्टार्ट करोगे तब भी आपको करना पड़ेगा हर एक बार। तो आप टास्क मैनेजर ओपन करके ये वाली प्रायोरिटी को रियल टाइम पे कर लिया करना, ठीक है। अगर इसमें आपको आवाज़ का डिफरेंस दिख रहा है तो मैं बाद में शूट कर रहा हूँ, क्योंकि पहले मैं रिकॉर्ड करना भूल गया था। हम गेम के अंदर पहुँच चुके हैं। गेम के अंदर हमको सेटिंग्स ओपन करनी है यहाँ पे, और ग्राफिक सेटिंग्स में जाना है हमको। वीडियो में जाएंगे। सबसे पहले डिस्प्ले मोड को आपने हमेशा फुल स्क्रीन रखना है। उसके बाद रेजोल्यूशन जो जितना आपका था, जितना भी आपने वहाँ पे देखा था, जैसे मैंने बताया था डिस्प्ले में, उतना ही रेजोल्यूशन सेम यहाँ पे रखना है, ठीक है। आ, बाकी ये सब कुछ सही है, मॉनिटर जी अपने आप डिटेक्ट कर लेगा। उसके बाद आपने लिमिट FPS ऑन बैटरी को ऑफ कर देना है। लिमिट FPS मेन्यू आप देख सकते हो, अगर मेन्यू में आपने ऑन रखना है या ऑफ रखना है आप देख सकते हो अपने हिसाब से। और उसके बाद लिमिट FPS इन बैकग्राउंड आप अपने हिसाब से देख सकते हो। अगर आप किसी और एप्लीकेशन में स्विच करोगे तो आपके फिर valorant में इतने FPS आएंगे। इसको भी ऑन ऑफ आप अपनी अपनी मर्जी के हिसाब से रख सकते हो, वरना तो ऑन ही रखो बैकग्राउंड में, तो हमको क्या ही ज़रूरत होती है गेम की, इसको ऑन रखो। और उसके बाद हमने लिमिट FPS ऑलवेज को ऑफ रखना है यहाँ पे, अगर आप चाहते हो कि आपको ज़्यादा FPS आए, वरना आप चाहते हैं कि आपकी सिक्सटी हर्ट्ज़ की स्क्रीन है तो आप सिक्सटी पे स्टक कर सकते हो या अपने हिसाब से कर सकते हो, वरना ऑफ ही रखो यार, फ़ायदा ही होता है ज़्यादा FPS का। उसके बाद यहाँ पे एनवीडिया लो लेटेंसी को आपने ऑन प्लस बूस्ट पे रखना है, ठीक है। उसके बाद ग्राफिक क्वालिटी में आएंगे। ग्राफिक क्वालिटी में आपको लो पे कर देना है। ऑब्वियसली आपका Low End PC है तो आपने लो पे ही रखना है यार, हाई पे करके कोई फ़ायदा नहीं है। बाकी सब कुछ सारे ऑप्शन आपको ऑफ रखने हैं ये वाले। और एंटी अलियासिंग आपने नन रखनी है। और उसके बाद फिल्टरिंग आप टू एक्स कर सकते हो, फोर एक्स भी कर सकते हो, और अगर ज़्यादा ही लो है तो वही वन एक्स पे भी खेल सकते हो, ठीक है। उसके बाद स्टैट्स आप देख सकते हो अपने FPS वगैरह अगर आप देखना चाहते हो स्क्रीन पे तो ये आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो, ठीक है। तो बस ये सारी सेटिंग्स थी यार, इसके साथ आपके FPS boost हो जाएंगे। अगर फिर भी आपके FPS boost नहीं होते तो नीचे डिस्क्रिप्शन में Discord का लिंक है यार, Discord पे मुझे डीएम कर देना क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो अगर मेरे से हो सकेगा मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care, bye bye.